अरे गाइस यार ये क्या, आज तो बीच पर सही पे बहुत ही ज्यादा कचरा हो रखा है। मुझे सारा का सारा उठाना पड़ेगा, पूरे के पूरे बीच को साफ रखना पड़ेगा, वरना मेरी सैलरी कट हो जाएगी। तो जी हाँ गाइस यार, मैं काम करता हूँ इस बीच पर कचरा उठाने का, और अगर हम सारा कचरा ढंग से नहीं उठाते तो हमारी सैलरी कट हो जाती है। लोग यहाँ पर बहुत ज्यादा कचरा फैलाते हैं तो हमें सारा का सारा कचरा उठाना होता है, और मैं कचरा उठा उठा के यहाँ पर इन थैलियों में जमा कर रहा हूँ। तो फटाफट से इस डस्टबिन को भी यहाँ पे खाली कर लेते हैं, सारा का सारा कचरा इसमें से उठा लेते हैं और अपनी डस्टबिन में डाल देते हैं। यहाँ पर भी बहुत सारा कचरा पड़ा है, मुझे तो समझ नहीं आ रहा कब तक मुझे ये कचरे वाला काम करना पड़ेगा, कब मैं बहुत सारे पैसे कमा पाऊंगा। अरे ये क्या, यहाँ पर भी बहुत सारा कचरा है। अरे अंकल थोड़ा साइड हटो, मुझे यहाँ से कचरा उठाना है।
अरे अगर आपको चाहिए बहुत सारा पैसा तो जल्दी से मेरे घर पर आइए।
एक सेकंड, ये तो shinchan की आवाज है। अरे अंकल अंकल मुझे भी दिखाओ ना, लैपटॉप पर क्या चल रहा है।
क्या आप कमाना चाहते हैं बहुत सारे पैसे? तो आप आ सकते हैं लॉस सेंटोस के सबसे तो आप आ सकते हैं लॉस सेंटोस के सबसे अमीर आदमी के घर shinchan नोहारा। shinchan नोहारा रखेंगे आपको जॉब पे और आपको देंगे बहुत सारा पैसा।
हाँ, मैं आपको बहुत सारा पैसा देने वाला हूँ। मुझे चाहिए बहुत सारे बॉडीगार्ड्स। मैं लॉस सेंटोस का सबसे अमीर आदमी हूँ, इसलिए मुझे बहुत सारे बॉडीगार्ड्स चाहिए होते हैं। तो अगर आप कमाना चाहते हो बहुत सारा पैसा तो जल्दी जल्दी मेरे घर पे आ जाओ। जिसकी भी अच्छी खासी बॉडी वॉडी होगी और अट्टा कट्टा और अट्टा कट्टा होगा, मैं उसको अपना बॉडीगार्ड रखूंगा। तो जल्दी से आ जाओ बहुत सारे पैसे के लिए।
तो गाइस यार अभी अभी मैंने देखा shinchan जो कि लॉस सेंटोस का सबसे अमीर आदमी है, उसको चाहिए बॉडीगार्ड। और shinchan तो मेरा बहुत अच्छा दोस्त हुआ करता था किसी जमाने में, और उसके पास तो बहुत सारा पैसा है। गाइस यार मुझे shinchan के पास जाना चाहिए और उससे मदद मांगनी चाहिए, क्योंकि मेरी हालत अभी बहुत ही ज्यादा खराब हो रखी है। मैं यहाँ बीच पर बैठ के कचरा उठा रहा हूँ। एक सेकेंड, मुझे अब इस डस्टबिन की जरूरत नहीं है, क्योंकि shinchan मेरी मदद करेगा और मुझे बहुत सारा पैसा मिलने वाला है। तो चलो यार फटाफट से अपनी गाड़ी में बैठते हैं और यहाँ से चलते हैं। ये मेरी गाड़ी नहीं है, मेरी तो ये खतरनाक सी मेरी राम प्यारी। चलो फटाफट से चलते हैं, हेलमेट पहन लेते हैं। और ये, अरे ये क्या, ये चालू क्यों नहीं हो रही? अरे ये जब देखो जब ऐसे करती है। रुक जाओ, थोड़ा धक्का लगाना पड़ेगा। चल जा चल जा चल जा, और ये चल गई। तो गाइस यार मेरी राम प्यारी यहाँ पर चल चुकी है और अपन जाने वाले हैं shinchan के पास उससे मदद मांगने, क्योंकि हमारी हालत सही में बहुत ही ज्यादा खराब है और मैं ये कचरे का काम और नहीं करना चाहता। तो इसलिए हम जाने वाले हैं shinchan के पास और वो तो मेरी मदद कर ही देगा क्योंकि वो मेरा बहुत ही अच्छा दोस्त है। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं shinchan के पास। तो गाइस यार जहां पर shinchan रहता है वहां पर तो देखो कितने बड़े बड़े घर हैं। यहाँ पर तो बहुत ही अमीर लोग रहते हैं और ये है shinchan का घर।
रुक जाओ, कहां पर जा रहे हो तुम?
अरे shinchan से मिलने, फटाफट से गेट खोलो।
क्या shinchan sir से तुम नहीं मिल सकते, क्या तुम्हारी अपॉइंटमेंट है?
अरे मुझे अपॉइंटमेंट की जरूरत नहीं है, मैं उसका दोस्त हूँ।
तुम्हारा नाम क्या है?
मेरा नाम franklin है, उसको बता दो वो आ जाएगा मेरे से मिलने।
shinchan सर किसी से मिलने नहीं आते और हमको उनके किसी दोस्त का नाम नहीं पता, franklin जिसका नाम हो, तुम उनके दोस्त नहीं हो।
अरे मुझे अंदर जाने दो।
रुक जाओ वरना गोली मार दूंगा।
अच्छा ठीक है, मैं उस जॉब इंटरव्यू के लिए आया हूँ, सिक्योरिटी गार्ड बनने के लिए।
क्या अभी वो जॉब इंटरव्यू शुरू नहीं हुआ? निकल जाओ यहाँ से।
अरे ऐसे कैसे शुरू नहीं हुआ? shinchan, shinchan.
अरे लड़के, तो लगता है तुम ऐसे मानोगे नहीं।
अरे shinchan को बुलाओ। shinchan मैं आ गया, मुझे बचा।
अरे ये सुबह सुबह कौन भौंक रहा है? अरे चुप हो जाओ, कौन चिल्ला रहा है?
shinchan, shinchan देख मैं आ गया।
अरे फेंकी भैया आप, अरे इनको अंदर आने दो, अंदर आने दो।
देखा, मैंने बोला था ना shinchan मुझे जानता है। shinchan मैं आ गया।
अरे फेंकी भैया यहाँ पर क्यों आए हो? निकलो यहाँ से।
अबे shinchan क्या बोल रहे हैं, इतने दिनों बाद मिले। अरे हाथ मिला, पैर मिला, कुछ तो कर।
अरे फेंकी भैया मेरे पास मत आओ, आप में से बहुत ही बदबू आ रही है, लगता है आपने एक महीने से नहाया नहीं है।
बात तो सही है, मुझे तो याद भी नहीं है मैंने आखिरी बार कब नहाया था। अरे वो सब छोड़ shinchan, तेरे पास तो बहुत सारा पैसा आ चुका है, नई नई गाड़ियां, नया नया घर, मुझे भी अपने साथ रख ले, हम दोनों मिल के पार्टी करेंगे।
अरे फेंकी भैया कौन से नशा करके आए हो? मैं आपको अपने साथ क्यों रखूंगा?
अबे तू तो मेरा दोस्त है ना, मैं अपने दोस्त हूँ मैं।
अरे फेंकी भैया कौन सा दोस्त, कौन दोस्त? ऐसे गरीबों को मैं अपना दोस्त नहीं रखता, निकल जाओ यहाँ से।
अबे shinchan ऐसे क्यों बोल रहा है, हम तो कितने अच्छे दोस्त हैं।
अरे फेंकी भैया हम दोस्त थे पर अभी नहीं है, यहाँ से निकलो वरना सिक्योरिटी गार्ड को बुलाऊंगा।
अरे नहीं, उनको मत बुलाना। अच्छा ठीक है, मुझे कम से कम जॉब तो दे दे। मैंने सुना तुम्हें एक बॉडी गार्ड की जरूरत है, तो मैं उस जॉब के लिए आया हूँ।
क्या आप और मेरे बॉडीगार्ड? आप तो बहुत ही कमजोर हो।
अबे क्या कमजोर, मेरे डोले शोले देख, मेरे से पावरफुल आदमी तुझे कहीं पर नहीं मिलेगा। मैं बहुत ही अच्छा बॉडीगार्ड हूँ, ये देख मेरे डोले, ये देख मेरी चेस्ट।
अरे फेंकी भैया फालतू की योगा मत करो।
अबे shinchan प्लीज मेरे को प्लीज जॉब दे दे। shinchan मैं बहुत ही गरीब हूँ, मैं रोज कचरा उठाता हूँ, प्लीज मुझे जॉब दे दे, तेरे पास तो बहुत सारा पैसा है।
अच्छा ठीक है, मैं आपको जॉब दे दूंगा।
ओके ठीक है,
पर बॉडीगार्ड की नहीं, मेरे पर्सनल कर्मचारी की।
क्या उसका क्या मतलब होता है?
मैं आपको जो काम बोलूंगा वो करना पड़ेगा।
अच्छा, और पैसे कितने मिलेंगे?
ये लो फेंकी भैया, दस की गड्डी उठाओ और काम पर लग जाओ।
क्या दस की गड्डी? अरे पर तू टीवी में बोल रहा था कि बहुत सारा पैसा देगा।
अरे वो तो बॉडीगार्ड को ना, आप जैसे गरीब को कौन पैसे देगा? चुपचाप उठाओ।
अच्छा ठीक है ठीक है, ले लेता हूँ। कचरे का काम करने से तो अच्छा ही है मैं इसके काम कर लूं।
जाओ फेंकी भैया फटाफट से कपड़े चेंज करके लेके आओ।
कपड़े? मेरे पास कपड़े नहीं है।
क्या आपके पास सूट भी नहीं है? आप तो बहुत ही गरीब हो, वहाँ पे जाके देख लो, मेरे नौकरों का सूट पड़ा होगा, उनको पहन लो।
Okay okay Shinchan.
Shinchan नहीं, shinchan sir.
Okay Shinchan sir. अरे काइजर, मैंने सोचा था यहाँ पर बहुत सारे पैसे मिलेंगे और shinchan तो मेरा दोस्त है इसलिए मुझे कुछ काम भी नहीं करना पड़ेगा, पर ये shinchan तो मेरी बेइज्जती करने जा रहा है और इसने मुझे पर्सनल कर्मचारी बना दिया। चलो फटाफट से सूट पहन के आते हैं। तो काइजर अभी आप देख सकते हो सूट पहन के हम हो चुके हैं बिल्कुल तैयार। बोल shinchan.
अरे shinchan सर बोला ना,
हाँ मेरा मतलब है shinchan सर बोलिए।
मेरे नौकर, मेरे नौकर मेरी बात सुनो, जल्दी जाके पानी में कूद जाओ।
क्या पानी में कूद जाऊं? अरे अभी अभी सूट पहना है मैंने।
मुझे फर्क नहीं पड़ता, जल्दी कूद जाओ।
अच्छा ठीक है कूद जाता हूँ। अरे गाइस अभी अभी ये पूरा सूट पहना था और अभी वापस पूरा का पूरा गीला हो गया। अब लगता है नया सूट पहनना पड़ेगा। shinchan सर मुझे एक और सूट चाहिए।
चुपचाप बैठे रहो, कोई सूट नहीं मिलेगा, इसी सूट में हमेशा घूमना।
क्या इसी सूट में?
आओ shinchan, आओ shinchan, मैंने यहाँ पर टट्टी कर दिया, कैसे से साफ करा दूं? अभी करा दूं franklin भैया, चालू हो जाओ।
नहीं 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 नहीं, मैं इसकी टट्टी साफ नहीं करूंगा।
हाँ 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 आपको करनी पड़ेगी, अगर पैसा चाहिए तो करनी पड़ेगी।
नहीं नहीं ये बिल्कुल नहीं हो सकता, मैं ये टट्टी बिल्कुल साफ नहीं करने वाला।
फ्रैंकी भैया आपने ये काम नहीं किया तो मैं आपको जॉब से निकाल दूंगा।
क्या जॉब से निकाल देगा? ये मैं कैसे कर सकता हूँ? ये तो बहुत ही ज्यादा गंदी लग रही है। रुक जाओ, ट्राई करते। नहीं नहीं नहीं, ये बहुत ही गंदी बदबू आ रही है, मैं नहीं कर सकता।
तो मैं आपको जॉब से निकलता हूँ, निकल जाओ यहाँ से।
अरे पर मैं और कोई काम कर लूंगा ना।
अरे बोला ना निकलो यहाँ से, निकल जाओ। सिक्योरिटी इनको यहाँ से निकाल दो।
कोई जरूरत नहीं है, मैं खुद चला जाऊंगा, मुझे यहाँ पर काम करने की जरूरत नहीं है।
ए कहाँ जा रहा है? हमारा सूट उतार के जा।
हाँ हाँ मुझे तुम्हारा सूट भी नहीं चाहिए, मेरे कपड़े दे दो और मैं तुम्हारा सूट उतार दूंगा।
तेरे कपड़े तो हमने फेंक दिए, अब जल्दी जल्दी सूट खोल वरना तुझे ठोक दूंगा।
अरे तो मैं क्या नंगा जाऊंगा?
मुझे फर्क नहीं पड़ता, जो करना है कर।
अरे गाइस यार इन्होंने तो मुझे पूरा ही नंगा कर दिया, मेरे कपड़े इन्होंने फेंक दिए, सूट भी ले लिया। अबे हटो यहाँ से, मैं जा रहा हूँ अपनी राम प्यारी पे। चलो चल जा। अरे यार ये चलती क्यों नहीं एक टाइम पे, वापस से धक्का लगाना पड़ेगा।
हा हा हा, गरीब कहीं का, बाइक भी नहीं चलाना आती।
तेरी ऐसी की तैसी, गरीब किसको बोला? ये ले।
मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा लड़के, रुक जा।
भागो। तो गाइस अभी आप देख सकते हो shinchan के घर से हम निकल चुके हैं। मैंने सोचा था shinchan के घर जाने से हमारी पूरी लाइफ सेट हो जाएगी, पर अब तो हम यहाँ पर पूरे नंगे हो चुके हैं। अब हम क्या करें, मुझे समझ नहीं आ रहा मुझे क्या करना चाहिए। shinchan ने तो मुझे अपने घर से भगा दिया ना, मुझे जॉब मिली और ऊपर से मेरे कपड़े भी चले गए और मैं अपना डस्टबिन भी छोड़ के आ गया था, तो मैं वापस से जाकर अपना कचरे उठाने वाला काम भी नहीं कर सकता। अब मैं क्या करूंगा, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। तो गाइस यार मुझे तो समझ नहीं आ रहा, तो मैंने अपने कचरे वाली जॉब भी छोड़ दी और shinchan ने भी मुझे जॉब नहीं दी। अब मैं क्या करूंगा, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा है। एक सेकंड, वहां पर क्या चल रहा है? ये कौन सा स्टैचू है? ऐसा स्टैचू तो मैंने आज तक नहीं देखा था। एक सेकंड, ये कोई स्टैचू नहीं है, ये तो किसी का प्लेन क्रैश हो चुका है। रुक जाओ, मुझे जाकर देखना पड़ेगा क्या वहां पर कोई है तो नहीं, किसी को हमारी मदद की तो जरूरत नहीं है। और गाइस यहाँ पर तो बहुत ही खतरनाक सा प्लेन क्रैश हो चुका है और ये अंकल तो यहाँ पर मर चुके हैं। हेलो हेलो अंकल, ये अंकल तो यहाँ पर मर चुके हैं। लगता है इस प्लेन का ड्राइवर था। ये प्लेन तो क्या ही खतरनाक क्रैश हुआ है। मुझे लगता नहीं है यहाँ पर और कोई था, ये अंकल अकेले चला रहे थे। मुझे एम्बुलेंस को फोन कर देना चाहिए।
मुझे बचाओ, मुझे बचाओ।
एक सेकंड, ये आवाज कहाँ से आ रही है? अरे आंटी, आंटी क्या हुआ?
बच्चे मुझे बचा लो बच्चे, मैं मर जाऊंगी बच्चे।
अरे आप टेंशन मत लो, अभी आपको बचाता हूँ। अरे गाइस यार एम्बुलेंस को फोन करने का टाइम नहीं है, मुझे इनको जल्दी से हॉस्पिटल लेके जाना पड़ेगा। इनका बहुत ही ज्यादा खून बहना है, ये कभी भी मर सकती है। चलो फटाफट से लेके जाते हैं। आंटी बैठ जाओ।
अरे मैं बैठ नहीं सकती।
अरे रुक जाओ, इनको उठा के रखना पड़ेगा, आ जाओ। तो गाइस यार अभी मैंने इन आंटी को बिठा लिया है, चलो फटाफट से लेकर चलते हैं। इनको जल्दी से पहुंचाना पड़ेगा हॉस्पिटल। सबसे पास हॉस्पिटल कौन सा है? रुक जाओ, यहाँ पर एक हॉस्पिटल है, मुझे पता है, मुझे जल्दी चलना पड़ेगा। आंटी आप टेंशन मत लो, मैं आपको बचा लूंगा।
अरे मुझे आंटी मत बोलो, मैं तो अभी छोटी हूँ।
क्या? अरे ये अभी यहाँ पर मरने वाली है और ये बोल रही है कि आंटी मत बोलो। ये तो बिल्कुल ही पागल है, मुझे लगता है इसके सर के ऊपर पत्थर लग गया है, इसलिए इसका दिमाग खराब हो चुका है। मुझे इसको जल्दी से हॉस्पिटल पहुंचाना पड़ेगा। चलो फटाफट से चलते हैं शॉर्टकट से।
अरे बेटे प्लेन से तो मैं बच गई, तुम मत मुझे मार देना।
अरे आंटी आप टेंशन मत लो, आपको कुछ नहीं होने वाला। तो गाइस अभी हम हॉस्पिटल के यहाँ पर पहुंच चुके हैं और मुझे लगता है सीधा अंदर ही लेके जाना चाहिए। हट जाओ, पेशेंट है, पेशेंट है।
और गाड़ी को अंदर लेके आ रहे हो?
अरे यहाँ पर अर्जेंट, अरे यहाँ पर बहुत ही इमरजेंसी है, जल्दी गेट खोलो। कहाँ पर जाना है? अरे ऑपरेशन करो। ओ अच्छा अच्छा जल्दी आओ, इसका ऑपरेशन करो। अरे गेट खोलो जल्दी, लो ये लो पेशेंट।
और अंदर कैसे लेके आ गए तुम गाड़ी को?
अरे गाड़ी को छोड़ो, पेशेंट को संभालो जल्दी, इनको जल्दी से ठीक कर दो।
अरे आप क्या डॉक्टर हैं?
नहीं नहीं मैं क्या डॉक्टर हूँ।
तो यहाँ से जाओ ना, खड़े क्यों?
हाँ हाँ जा रहा हूँ जा रहा हूँ, मेरी बाइक तो ले जाता हूँ। तो गाइस सर अभी हमारा काम यहाँ पर हो चुका है, हमने उनको हॉस्पिटल में पहुंचा दिया है। फटाफट से अपनी बाइक भी यहाँ से निकाल देते हैं और ये हम आ चुके हैं बाहर।
वो जो पेशेंट है वो आपकी क्या लगती है?
मेरी कुछ नहीं लगती, वो रोड पर पड़ी मिली थी, उनको प्लेन क्रैश हो गया था, इसलिए मैंने उनको बचा लिया।
मुझे लगता है आपको पता नहीं है, वो जो लड़की अंदर है वो दुबई के शेख की बीवी है। वो दुबई का शेख दुनिया का सबसे अमीर आदमी है।
क्या दुबई के शेख की बीवी? तो वो प्लेन क्रैश में क्या कर रही थी?
वो तो हमें नहीं पता, हमें उसे जल्दी से जल्दी ठीक करना होगा।
हाँ तो करो, जल्दी जल्दी ठीक करो, वरना वो शेख तुम्हें ठीक कर देगा।
वल्लाह हबीबी, हमारी बीवी को क्या होती, मैं किसी को नहीं छोड़ती, उसका प्लेन कृष्ण ने क्रैश करी होती। वल्लाह हबीबी, हबीबी वो कौन होती, मेरी बीवी का प्लेन किसने क्रैश कराई होती?
अरे मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता।
अरे अंकल अंकल मैं बताता हूँ, मैं आपकी बीवी को यहाँ पर लेके आया हूँ, उनका प्लेन क्रैश हो गया था।
हबीबी तुमने हमारी बीवी की जान बचाई होती।
अरे जान बचेगी कि नहीं वो कंफर्म नहीं है, अभी उनका ऑपरेशन हो रहा है।
आप टेंशन मत लीजिए, हम उनकी जान बचा लेंगे।
हबीबी जितना पैसा चाहिए होती लेती, पर उनकी जान बचाती। सौ मिलियन, एक करोड़ बिलियन, हजार करोड़ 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 बिलियन, जितना पैसा चाहिए होती लगाती, पर हमारी बीवी को बचाती।
चलो अंकल अब मैं चलता हूँ, मेरा काम हो गया।
अभी भी रुकती, तुमने मेरी बीवी को बचाती, तुमको क्या चाहिए होती?
मुझे कुछ नहीं चाहिए होती, मैं जाती, बाय बाय होती। अरे एक सेकंड, ये इतनी सारे बॉडीगार्ड्स और ये गाड़ियां और ये हेलीकॉप्टर, ये सब किसकी है?
हबीबी हमारी बात सुनती, तुमने हमारी बीवी को बचाई होती, हम तुमको ऐसे नहीं जाने देती। बताओ तुमको क्या चाहिए होती?
अरे पर मुझे नहीं चाहिए कुछ भी, मुझे जाने दो, मैंने तो ऐसे ही मदद कर दी थी।
नहीं हबीबी, ऐसा कैसे होती? एक सेकंड, तुम्हारा बैंक अकाउंट नंबर देती।
बैंक अकाउंट नंबर, मेरे पैसे चुराओगे?
हबीबी चुपचाप देती।
ओके ओके लिखो, zero eight five one seven six nine two eight five four.
Okay हबीबी, हम तुमको वन हंड्रेड बिलियन डॉलर्स भेजती।
क्या भेजती?
वन हंड्रेड मिलियन चेक करती।
चेक करती क्या सही में? अरे गाइस मुझे चेक करना पड़ेगा, क्या सही में इसने भेज दिए क्या? और गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे पास वन हंड्रेड बिलियन डॉलर्स हो चुके हैं, one zero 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 zero. ये तो बहुत सारा पैसा है।
हबीबी एंजॉय करती, और साथ में ये मेरा पर्सनल गोल्डन हेलीकॉप्टर भी रखती।
क्या सही में?
हाँ हबीबी, जाओ जाओ।
अरे thank you अभी भी, बहुत बहुत शुक्रिया।
तुम्हारा शुक्रिया होती, तुमने हमारी बीवी को बचाया होती।
अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमें ये खतरनाक सा हेलीकॉप्टर यहाँ पर मिल चुका है और साथ में वन हंड्रेड बिलियन डॉलर्स भी। ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। ये अभी भी तो सही में बहुत ही ज्यादा अमीर है। और गाइस अब तो मैं भी अमीर हो चुका हूँ क्योंकि मेरे पास आ चुके हैं one hundred billion dollars. One hundred billion dollar से तो मैं क्या क्या कर सकता हूँ, हर हर एक चीज कर सकता हूँ। और अब मुझे कोई जॉब वॉब करने की भी जरूरत नहीं है। पर गाइस आपको याद होगा shinchan ने हमारा मजाक उड़ाया था, हमें चौप की टट्टी साफ करवा रहा था, पर अब हम shinchan से भी ज्यादा अमीर हो चुके हैं और लॉस सैंटोस के सबसे अमीर आदमी बन चुके हैं। और मेरे पास ये गोल्डन हेलीकॉप्टर भी आ चुका है। ये तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। तो गाइस अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और गाइस अभी हम जाने वाले हैं shinchan से बदला लेने, उससे पहले मुझे थोड़ी शॉपिंग करनी है। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम इस खतरनाक से प्लेन में जाने वाले हैं shinchan के घर पे और उस पूरे घर को उड़ा डालेंगे। आज तो shinchan के घर के ऊपर बहुत सारी मिसाइल। और गाइस अभी यहाँ पर हमारी लैंडिंग हो चुकी है, थोड़ी सी फेल हो गई पर कोई बात नहीं। shinchan के घर को आज हम बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाले हैं। फटाफट से आर पी जी निकालते हैं और इन सबको मार देते हैं, किसी को भी नहीं छोड़ूंगा। इन बॉडीगार्ड्स ने मुझे बहुत परेशान किया था, shinchan ने भी मुझे बहुत ही ज्यादा परेशान किया था। इसी जगह पर उसने स्विमिंग पूल के अंदर मुझे गीला सूट पहनवा के भेजा था और यहाँ पर चौक की टट्टी उठवाई थी। पर गाइजर अब ये shinchan का बच्चा बिल्कुल भी नहीं बचने वाला, इसके सारे बॉडीगार्ड्स को मार दूंगा। इसका सारा पैसा भी मैंने यहाँ पर जला दिया है, इतने से पैसे से मेरा कुछ नहीं होने वाला, इसलिए सारा का सारा जला दिया। यहाँ पर जो बॉडीगार्ड्स थे उनको भी मैंने मार दिया, सारी की सारी गाड़ियां भी इसकी फोड़ दी है।
अरे फेंकी भी है, आपने ऐसा क्यों किया मेरे साथ, ऐसा क्यों किया? फेंकी भैया मुझे मार दिया, मेरा सारा पैसा, घर, गाड़ियां सब फोड़ दी।
shinchan, तूने बोला था मैं हमेशा गरीब रहूंगा, पर अब देख तू गरीब होने वाला है और तू जिंदा कैसे बच गया। ये ले निकल यहाँ से। तो गाइस shinchan को भी हमने मार दिया। मेरे साथ ऐसा कोई करता है तो उसके साथ ऐसा ही होता है ड्राइवर। और गाइस यहाँ पर हमारी गाड़ी भी आ चुकी है, चलो फटाफट से इसके अंदर बैठते हैं। और गाइस ये तो एक नॉर्मल सा घर था, आप सबने देख लिया, पर अब मैं आपको दिखाता हूं एक फिफ्टी बिलियन डॉलर्स का घर किसको कहते हैं। चलो फटाफट से आपको लेके चलते हैं हमारे नए नए घर में। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग अपने खतरनाक से मेंशन पर आ चुके हैं। ये हमारा खतरनाक सा मेंशन है। इसके अंदर जाने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और यहाँ पर गेट खुल चुका है। और गाइस यहाँ पर हमारे खतरनाक खतरनाक गैराज बने हुए जिनके अंदर खड़ी हमारी बहुत ही खतरनाक सुपर कार्स। और अब फटाफट से इसको पार्किंग में लगा देते हैं। और इस तरफ भी हमारा एक और खतरनाक सा गैराज बना हुआ है, यहाँ पर खड़ी कर देंगे हमारी ये गाड़ी। यहाँ पर मर्सिडीज है, जी वैगन, सुपर कार और भी लैम्बोर्गिनी, बहुत सारी खतरनाक गाड़ियां मैंने अपने गैराज के अंदर भर ली है। तो गाइस आपका स्वागत है हमारे इस खतरनाक से नए नए मेंशन पे। चलते हैं फटाफट से अंदर और आप देख सकते हो ये कितना ज्यादा बड़ा मेंशन है। तो सबसे पहले अंदर घुसते हैं, यहाँ पर सोफा पर बैठ के हम कर सकते हैं मीटिंग, फिर यहाँ पर डाइनिंग टेबल पर बैठ के खाना खा सकते हैं, पूल टेबल पर मजे कर सकते हैं और यहाँ पर पियानो भी है, पियानो बजा के मजे कर सकते हैं। एक और पूल टेबल, यहाँ से हमारे गैराज का रास्ता है। और देखते हैं इधर क्या है। अभी मैंने पूरा घर खुद का नहीं देखा था। और आप देख सकते हो यहाँ पर खुद का मूवी थिएटर है, वो भी रोल्स रॉयस वाली लाइटों के साथ। और गाइस इस वाले रूम में आप देख सकते हो यहाँ पर खुद का प्राइवेट कसिनो हमने यहाँ पर बना रखा है यहाँ पर। और यहाँ पर बार भी है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है। तो गाइस फटाफट से कमेंट करके बता दो ये मेरा ऑफिस कैसा लगा। जी हाँ, ये मेरा ऑफिस होने वाला है। और ये यहाँ पर बढ़िया सा बाथरूम है, बाथटब के साथ। बाथरूम को छोड़ो और देखते हैं हमारे घर में क्या क्या मिलने वाला है। बड़ा सा किचन भी यहाँ पर है। वैसे तो सिर्फ मैं एक ही जना रहने वाला हूँ, पर किचन बहुत ही ज्यादा बड़ा है। यहाँ पर अपना खुद का बॉलिंग रूम, बॉलिंग करके ये सारी की सारी पिंस उड़ा देंगे। और यहाँ पर बार भी बना रखा है पार्टी वार्टी करने के लिए। और बार के पास में खतरनाक सा जिम, यहाँ पर अपन जिम विम भी कर सकते हैं। और सामने वाला गार्डन आप देख ही सकते हो। अभी आपको बाहर चल के दिखाता हूँ। हमारे गार्डन में बहुत सारी चीजें, स्विमिंग पूल है, बहुत सारे अलग अलग तरह के प्लांट है। और ये खतरनाक सा गार्डन आप देख सकते हो। ये पहले बड़ा सा स्विमिंग पूल, यहाँ पर पार्टी करने का एरिया, यहाँ पर बैठ के फुल पार्टी कर सकते हैं। और ये छोटा स्विमिंग पूल भी है, यहाँ से मारे सीधा स्विमिंग पूल में डुबकी। और यहाँ पर डीजे का भी हमने सेटअप लगा दिया क्योंकि मुझे गाने बजाने में बहुत ही ज्यादा मजा आता है। और यहाँ पर देख सकते हो डाइनिंग, और यहाँ पर भी पार्टी करने का एरिया, और साथ में अपना गोल्डन हेलीकॉप्टर। तो गाइस फटाफट से कमेंट करके बता दो कैसा लगा हमारा आपको खतरनाक सा घर। मैं सोच रहा हूँ ये घर इतना ज्यादा खतरनाक है, एकदम माफिया वाला घर है, इसलिए हम इसका नाम रखने वाले हैं माफिया मेंशन। फटाफट से कमेंट करके बताओ नाम कैसा लगा आपको। और अभी हम जाने वाले हैं अपने इस खतरनाक से गोल्डन हेलीकॉप्टर में घूमने। फटाफट से आप कमेंट करके बताना कैसा लगा आपको ये खतरनाक सा घर। और अगर आप इस घर में आना चाहते तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब करने से आप मेरे इस घर के अंदर आ सकते हो, सारे के सारे सब्सक्राइबर। और अगर ये घर कम पड़ा तो ऐसे दस घर और ले लूंगा, फिर आप सब आराम से आ जाओगे। तो गाइस अगर आपको आना हो तो सब्सक्राइब कर देना। और गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। बताना कैसी लगी वीडियो फटाफट से कमेंट करके बता दो। और गाइस इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वहां पे जाके ज्वाइन फॉलो करना। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।